आज दोस्तो लेकर काई हूँ आप लोग के लिए गाउ के तरीके से चिकन बनाने के रेश्पी दोस्तो ये चिकन के रेश्पी एकदम असान तरीके से बनाई हूँ और एक एक तम गाउ के तरीके से बनाई हूँ दोस्तो ता आप लोग लाश्टक वीडियो बने रहे हैं कैसे में बना रहे हैं दोस्तों आप लोग से बतलाऊंगी दोस्तों गर आज के अमारी रेश्पी आप लोग को अच्छी लगेगी तो धेड़ी सारा सेयर करिएगा चैनल को सस्क्राइब कर लिजिएगा वीडियो कर लाइक करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जर सोई में चले चीकन मनाते हैं दोस्तों चीकन मनाने के लिए पर कर ने हैं रहे हैं दोस्तों एक बाड़ा बरतन में क्या कर दोस्तों उसक्राँ में ज tut9-9-9 परЭ्ण पर हम जीरा डालेंगे दोस्तों और इन्हें अच्छा से हम पूरण को लाल कर लेते हैं दोस्तों, यह रेशपी अगर आप ऐक बना लेंगे न तक घंग न ख infinity बना करके नमक डाल करके मैं मिक्स कर लेकर दोस्तों 3-4 यहां पर हम तशपाता डाले हैं और यह पर डाल करके दोस्तों इस टाइम में तशपाता डालेंगे तो इसका जो खुस्प थो प्याज में अच्छा से पकेगा और आएगा अगर आप चाहते हैं तो फूरन के साथ में भी तेश सिल्वाटा पर मसाला पीस करके लिए दोस्तों यहां पर लगभग 20 मार्चा रखे हैं लाल मिर्च और यहां पर देखिए दोज से तिन चमच है जीरा धनिया चार अरगे अठा है लासुन का एक चमच है कलाव जी और उसके बाद में दोस्तों एक किंच यहां पर अधरक रख तो यहां पर मैं गाव के तरीके से बना रही हूं इसलिए सब्साभ तैज बना रही हूं क्योंकि गाव में करेंगे और मीडिय goo Cartै लेगे और एकदम मेडियम फ्लेम पर चीकन को सब्सक्राइब करेंगे और धेर सरा शेर जरूर करियेगा दोस्तों और मुझे कमेंट बक्स में कमेंट करकर जरूर बतेगा जी मेरे चिकन करेस्पी आप लोग कईसी लगी है यहाँ पर देखिए दोस मिलट दोस्तों पकाते हुए हो गया है और यहां पर देखिए जो मसाला है अच्छा से पोग गया है और जो पियाज है न ओ भी गॉल गया है दोस्तो थोरा बखी है तो यहां पर हम क्या करेंगे थोरा सा पाइन डाल करके इने भी अच्छा से हम भूनेंगे चैसे जैसे भूनाएगा दोस्तो पियाज जो है एकदम गोल जाएगा और यहां पर जब आप सुखा खाना चाते हैं तो इसी टाइम में इकाल करके खा सकते हैं और यहां पर ग्रेवी अलब बनाना चाते हैं दोस्तों तो यहां पर पानी भी डालिएगा जरूर पर मैं आधा सुखा इकाल दी हुँ दोस्तों और आधा में हम पाइंट में पकाई हूं पाइंड और इसी में थोड़ा सा हारा धनिया काटकर के उपर से डालेंगे तो जरूर डालेंगे दोस्तों क्योंकि इस टाइम में और बजार में रहा है गाहं में भी मिल रहा है यहाँ पर मैं हारा धनिया काट करके डाल दी हूँ और इनका ग्रेवी देखे दोस्तों कितना टेस्टी हमारा मासू बन करके त्यार हो गया है दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नहीं रेश्पी के साथ अब तक के लिए बाई बाई और इस तरीके से अपने घर पर जाएंगे